dogtooth एक ऐसी मूवी है जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि आखिरकार डायरेक्टर इस मूवी के ज़रिए बताना क्या चाहते हैं। डायरेक्टर लेंथिमोस ने ये मूवी एक बहुत ही डीप और डिस्टर्बिंग कॉन्सेप्ट के साथ बनाई है, जो कि ऑर्डिनरी ऑडियंस के लिए नहीं बनी है। लेकिन जिस किसी ने भी इस मूवी को देखा, उसने उसे काफ़ी अच्छी रेटिंग दी और इस मूवी को कई सारे अवार्ड्स और ऑस्कर के लिए भी नॉमिनेट किया गया है। ये मूवी ग्रीक लैंग्वेज में है और देखने पर इस मूवी का कॉन्सेप्ट समझ नहीं आएगा, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे साथ में इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। Dogtooth कहानी है एक कपल की, या यूँ कहें तो एक पेरेंट्स की। दिखने में तो ये तीनों बिल्कुल नॉर्मल थे, लेकिन असल में ऐसा कुछ भी नहीं था, जो कि हम जानेंगे आगे इस वीडियो में। इस मूवी में किसी भी कैरेक्टर का कोई भी नाम नहीं है, इसीलिए हम इन सभी कैरेक्टर्स को ऐसे समझेंगे: father, mother, elder sister, younger sister और बॉय। स्टार्टिंग में फादर अपने बच्चों को एक रिकॉर्डिंग सुना रहा होता है जिसमें कुछ भी नॉर्मल या ठीक नहीं था। उस वॉइस रिकॉर्डिंग में सब कुछ गलत बताया जा रहा था, जैसे कि मोटरवे को तेज हवा, ट्रैवलिंग करने को कंस्ट्रक्शन का सामान और बिल्ली को एक लाइट बताया जाता है। वो ऐसा इसलिए क्योंकि पेरेंट्स ने अपने बच्चों की परवरिश ऐसे ही की थी, उन्हें गलत टीचिंग देकर। ये तीनों बच्चे दिन भर अपने ही घर में रहते थे, जो कि शहर से बहुत ही ज़्यादा दूर था, जो कि चारों तरफ से लकड़ी की फेंसिंग से कवर्ड था और घर के आसपास बड़ी-बड़ी घासें उग रही थी, जिससे कि तीनों बच्चों को ये पता न चले कि इस घर के पार क्या है। फादर ने अपने बच्चों को ये बताया था कि बाहर की दुनिया बहुत ही ख़राब है और उन्हें कभी भी घर के बाहर कदम नहीं रखने दिया गया। तीनों बच्चों के पास में बाहरी दुनिया का कुछ भी नॉलेज नहीं था और वो बस अपने में ही रहा करते थे। यंगर गर्ल अपने दोनों भाई बहनों को एक गेम खेलने को कहती है, लेकिन उसे इस गेम का नाम तक नहीं पता था। और इस कंसेप्ट से हमें ये समझ में आता है कि ये बच्चे बाहरी दुनिया को जानना तो चाह रहे थे, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं पता था। फादर एक factory में काम किया करता था और वो अपनी factory से सिक्योरिटी गार्ड क्रिस्टीना को अपने घर लाया करता था। जब फादर क्रिस्टीना को अपने घर पर लाता था तो वो उसकी आंखों पर पूरे रास्ते पट्टी बांध कर लाता था, ताकि क्रिस्टीना को फादर के घर के बारे में कुछ भी पता नहीं चले। हम ये देखते हैं कि क्रिस्टीना काफ़ी समय से इस घर में आया करती थी और उसे इस फैमिली के बारे में भी बहुत कुछ पता था कि ये फैमिली कितनी वियर्ड है और यहाँ पर कैसे कैसे लोग रहते हैं। उन पेरेंट्स के तीनों बच्चे बचपन से ही इस घर में रहते थे, यानी कि जब से वो पैदा हुए थे तब से घर में ही थे और कभी भी बाहर नहीं निकले थे। लेकिन वो धीरे-धीरे बड़े हो रहे थे और उनकी ज़रूरतें भी बढ़ रही थी।
बॉय अब बड़ा होने लगा था और उसका फादर उसके सेक्सुअल डिजायर्स को पूरा करने के लिए क्रिस्टीना को यहाँ पर लाता था ताकि उसके बेटे को घर में ही सब कुछ मिल जाए और वो कभी भी बाहर जाने के लिए जिद ना करे। क्रिस्टीना बॉय के साथ में फिजिकल होती है, लेकिन बॉय को इस काम में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। जिसके बाद क्रिस्टीना एल्डर सिस्टर को अपना हेयर बैंड देती है, जिसके बदले एल्डर सिस्टर क्रिस्टीना को अपने सॉक्स देने को कहती है। और यहाँ से हमें ये पता चलता है कि उन्हें पैसों के बारे में कुछ भी नहीं पता। फिर फादर क्रिस्टीना को अपने वीडियो कैमरा में शूट करता है, वो भी अपने सभी बच्चों के साथ में और फैमिली के साथ में। फादर क्रिस्टीना को यहाँ पर आने के लिए पैसे दिया करता था और इसीलिए क्रिस्टीना पैसों के लिए इस वियर्ड फैमिली के पास में आया करती थी। फादर अपने बच्चों से ऐसे काम करवाता था जो कि कोई भी नॉर्मल बच्चा नहीं करता। उन्होंने अपने बच्चों का पूरा माइंड वॉश किया हुआ था। वो नमक को फ़ोन कहते हैं और उन्हें ये पता भी नहीं होता है कि आखिरकार फ़ोन होता क्या है। फादर तीनों बच्चों को उनके अच्छे कामों के लिए स्टिकर देता था और कुछ गलत काम करने पर वो उन्हें बहुत ही वायलेंट पनिशमेंट दिया करता था। फादर सभी बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा स्टिकर्स जमा करने को कहता है और उसने बच्चों के ब्रेन में ऐसी आदतें डेवलप कर दी थी जिससे उन्हें रिश्ते, परिवार और बाकी लोगों के बारे में कुछ भी नहीं पता था। उनके घर में टीवी तो था, लेकिन उस टीवी में सिर्फ वही वीडियो चलते थे जिसे फादर रिकॉर्ड किया करता था। जब भी कभी वो बच्चे अपने घर के आंगन से किसी एरोप्लेन को देखते थे तो वो एरोप्लेन ऊंचाई पर होने के कारण उन्हें छोटा दिखाई देता था। उन्हें ये लगता था कि एरोप्लेन इतना ही छोटा होता है और इसीलिए उनकी माँ वहाँ पर एक एरोप्लेन टॉय को पटक देती है, जिससे उन्हें ये लगता है कि वो एरोप्लेन टॉय है जो कि आसमान से नीचे गिर गया। दोनों गर्ल्स यानी कि एल्डर सिस्टर और यंगर सिस्टर अजीब अजीब गेम खेलती थी, जैसे कि क्लोरोफॉर्म को सूंघ कर बेहोश हो जाना और जिसमें जल्दी उठने वाला विनर होगा। उनकी मदर ने अपने रूम में एक फ़ोन को छुपाया हुआ था जिससे कि वो अपने पति से बात करती थी और एल्डर सिस्टर को अपनी मॉम के रूम से आवाज़ें आती थी, जिससे उसे ये लगता है कि उसकी मॉम खुद से बातें करती है और एल्डर सिस्टर को थोड़ा सा डाउट भी होता है। फादर अपने ऑफिस से घर आते समय अपने कुत्ते को लेने जाता है जो कि एक ट्रेनिंग स्कूल में था और ट्रेनर उससे कहता है कि उनके कुत्ते की अभी सेकेंड लेवल की ट्रेनिंग चल रही है और उसे अभी भी लेवल फाइव को पूरा करना है। वो ट्रेनर फादर से कहता है कि कुत्ते तीन तरह के होते हैं, एक जो कि जानवर होते हैं, दूसरे जो कि इंसानों के दोस्त होते हैं और तीसरे जो कि इंसानों को अपना मास्टर मानते हैं। और फादर के कुत्ते की ट्रेनिंग बिल्कुल मास्टर वाली हो रही थी। ट्रेनर वाले इस सीन को देखकर हमें यह समझ आ जाता है कि फादर अपने बच्चों को बिल्कुल इन्हीं कुत्तों की तरह रखना चाहता था। वो उनका मास्टर बनना चाहता था जिससे कि वो जो भी कहे उनके बच्चे सिर्फ वही करें। फादर ने अपने बच्चों को ये बताया हुआ था कि उनका एक और भाई भी है जो कि घर की दीवारों के उस पार बाहर की दुनिया में चला गया और तभी से वो बहुत ही खतरे में है। लेकिन असल में उन तीनों का और कोई भाई नहीं था।
बल्कि वो आदमी उस कुत्ते की बात कर रहा था। फिर अगेन क्रिस्टीना फादर के साथ घर पर आती है उसके बेटे की सेक्सुअल डिज़ायर को पूरा करने के लिए। क्रिस्टीना बॉय को अपना प्राइवेट पार्ट लीक करने को कहती है, जिसे बॉय लीक करने से मना कर देता है, जो कि उसे कीबोर्ड कहता था। बॉय के मना करने पर क्रिस्टीना को गुस्सा आ जाता है और वो एल्डर सिस्टर से अपना प्राइवेट पार्ट लीक करने को कहती है, जिसके बदले में वो उसे अपना हेयर बैंड देती है। और क्रिस्टीना के हेयरबैंड के लिए एल्डर सिस्टर ये गंदा काम करने के लिए तैयार हो जाती है। एल्डर सिस्टर को ये लगता है कि शायद ऐसा करवाने में क्रिस्टीना को बहुत ही मज़ा आता होगा और वो खुद इसे एक्सपीरियंस करने के लिए अपने यंगर सिस्टर से अपना कंधा लीक करने को कहती है, क्योंकि उसे बस इतना समझ आता है कि सिर्फ लीक करना है और कहाँ पर लीक करना है ये बिल्कुल भी नहीं। यंगर सिस्टर एल्डर सिस्टर का कंधा लीक करने लगती है, जिसमें कि एल्डर सिस्टर को बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि एल्डर गर्ल से एरोप्लेन घर के बाहर गिर जाता है, जिसके पीछे वो और बॉय भागते हैं, लेकिन प्लेन घर के बाहर गिरने के कारण वो उसे वापस नहीं ला पाते और गुस्से में आकर एल्डर गर्ल अपने भाई का हाथ काट देती है। फिर जब उनके फादर घर पर आते हैं तो वो उस प्लेन को उठाकर उन्हें देते हैं, लेकिन वो घर के बाहर भी अपनी कार से जाता है, जिससे कि हमें ये समझ में आता है कि वो बच्चे घर के बाहर कदम रखने में भी डरते हैं और ऐसा उन्हें उनके फादर ने बताया है। फिर एक दिन होता ये है कि उनके घर में बिल्ली घुस जाती है, जिन्हें उनके पिता ने एक बहुत ही खतरनाक जानवर बताया था और बॉय उस बिल्ली से बचने के लिए पौधे काटने वाली कैंची से उस बिल्ली को मार डालता है, जिसे देखकर दोनों सिस्टर काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। जब फादर को ये पता चलता है कि बॉय ने बिल्ली को मार डाला है तो वो घर आते समय अपने कपड़े को फाड़ लेता है और उन पर खून लगाकर आता है और अपने बच्चों को ये बताता है कि उस खतरनाक बिल्ली ने उसके भाई को मार डाला, जो कि बाहर की दुनिया में था। अगले सीन में हम ये देखते हैं कि फादर सभी को कुत्तों की तरह ट्रेनिंग देता है और उन्हें बिल्कुल कुत्तों की तरह भौंकने को भी कहता है। वो तीनों बच्चों से कहता है कि जब तक उनका DOGTOOTH टूट नहीं जाता और वापस नहीं आ जाता तब तक वो यहीं इसी घर में रहेंगे और DOGTOOTH के टूटने के बाद में वो यहाँ से बाहर की दुनिया में जा सकते हैं। DOGTOOTH इंसानों के मुंह में सबसे नुकीला दांत होता है, जो कि बुढ़ापे में ही टूटता है, यानी कि उन तीनों के DOGTOOTH बुढ़ापे में गिरेंगे और इसका ये मतलब था कि वो कभी भी इस घर से बाहर नहीं जा सकते। वो सभी अपने मरे हुए भाई को श्रद्धांजलि देते हैं, जो कि असल में था ही नहीं, जिसके कुछ दिन के बाद में मॉम फादर को ये बताती है कि वो प्रेग्नेंट है और वो दो बच्चों को जन्म देने वाली है। लेकिन फादर अपने बच्चों को बिल्कुल उल्टा बताता है कि उनकी माँ दो बच्चे और एक कुत्ते को जन्म देने वाली है। और ये देखकर हमें समझ में आता है कि उन्हें किसी भी चीज़ के बारे में सही जानकारी नहीं है। फिर हम देखते हैं कि हर बार की ही तरह क्रिस्टीना बॉय के डिज़ायर्स पूरा करने के लिए आती है और वो उसके साथ में रिलेशन बनाने के बाद एल्डर गर्ल से वापस अपने प्राइवेट पार्ट को लीक करने को कहती है, लेकिन एल्डर गर्ल इस बार ऐसा गंदा काम करने के लिए मना कर देती है। और वो क्रिस्टीना से ये कहती है कि अगर वो उसके बैग में रखी हुई वीसीआर टेप्स को उसे दे दे तो वो ऐसा ज़रूर करेगी। और क्रिस्टीना के बैग में रखी हुई टेप्स हॉलीवुड मूवीज़ की वीसीआर टेप्स थी, जिसे देने के लिए क्रिस्टीना राज़ी हो जाती है और एल्डर गर्ल क्रिस्टीना का प्राइवेट पार्ट लीक करती है। रात में जब सभी लोग सो रहे होते हैं तो एल्डर गर्ल उन वीसीआर टेप्स को अपने घर की टीवी में देखती है और वो मूवी के डायलॉग्स को बिल्कुल हूबहू दोहराने की कोशिश करती है, क्योंकि उसने कभी भी ऐसा कुछ भी नहीं देखा हुआ था। और फिर अगले दिन एल्डर गर्ल रॉकी मूवी के फाइटिंग सीन्स को और उसके डायलॉग्स को भी कॉपी करती है। एल्डर गर्ल को उन टेप्स के ज़रिए बाहर की दुनिया के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी हो गई थी और वो अपनी यंगर सिस्टर को ये बताती है कि बिल्ली कोई खतरनाक जीव नहीं होती, बल्कि सबसे खतरनाक जीव तो शार्क होती है। उनके पिता ने जो कुछ भी उनसे बिल्ली के बारे में कहा वो बिल्कुल झूठ था। जब फादर को ये बात पता चलती है कि एल्डर गर्ल को बाहर की दुनिया के बारे में कुछ कुछ पता चल गया है तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है और वो एल्डर गर्ल को वीसीआर से खूब पीटता है। जिसके बाद फादर क्रिस्टीना के घर पर जाता है, क्योंकि उसे ये पता चल गया था कि एल्डर गर्ल को ये वीसीआर टेप्स क्रिस्टीना ने ही दी थी और वो क्रिस्टीना के घर पर जाकर क्रिस्टीना को बहुत पीटता है, क्योंकि फादर डर रहा था कि अगर उनके बच्चों ने बाहर की दुनिया को देख लिया तो वो यहाँ से बाहर चले जाएंगे। घर आने के बाद में फादर अपनी वाइफ से कहता है कि उन्हें क्रिस्टीना की जगह किसी और को लाना पड़ेगा अपने बेटे की सेक्सुअल डिज़ायर को पूरा करने के लिए, लेकिन अगर वो किसी दूसरी महिला को लेकर आया तो उनकी पोल खुल जाएगी। उन्हें एक ऐसी लड़की की ज़रूरत थी जिस पर वो आंखें बंद करके भरोसा कर सके और उसके दिमाग में उसकी ही दो बेटियों का चेहरा घूमता है। वो बॉय के लिए उसकी ही दोनों बहनों में से किसी एक को चुनने के लिए सोचता है और फिर हम देखते हैं कि बॉय अपने बाथटब में बिना कपड़ों के बैठा होता है और उसकी आंखें पूरी तरह से बंद होती है। फिर वहां पर उसकी दोनों सिस्टर्स बिना कपड़ों के आती है और वो भी बाथटब के अंदर बैठ जाती है, जिन्हें बॉय अपने हाथ से टच करता है और वो उनके प्राइवेट पार्ट को टच करके ये फैसला करता है कि उसे किसे चुनना है और वो अपने हाथों से टच करके अपनी एल्डर सिस्टर को चुन लेता है।
जिसके बाद हम ये देखते हैं कि पेरेंट्स एल्डर सिस्टर को तैयार करते हैं बॉय के पास उसके रूम में भेजने के लिए। एल्डर सिस्टर और बॉय को बिल्कुल भी पता नहीं होता कि वो आखिर क्या करने वाले हैं, क्योंकि उन्हें रिश्तों के बारे में कुछ भी पता नहीं होता और इसीलिए वो इस काम को करने के लिए राज़ी हो जाते हैं और आपस में सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते हैं, जिसके दौरान एल्डर गर्ल फिल्मी डायलॉग्स में बात करती है। एल्डर सिस्टर अब बड़ी हो चुकी थी और उसे बाहर की दुनिया भी देखनी थी। वो अपने DOGTOOTH के गिरने का इंतज़ार करती है, लेकिन उसका DOGTOOTH तो हिलता भी नहीं है। वो अपनी माँ के रूम से फ़ोन को चुरा लेती है, जो कि उसकी माँ ने सबसे छुपा कर रखा था, लेकिन उसे उस फ़ोन को चलाना भी नहीं आता था। एक दिन हम देखते हैं कि फादर अपनी एनिवर्सरी पर डांस कंपटीशन रखता है, जिसके विनर को वो 10 स्टिकर्स देगा। और इस कंपटीशन के दौरान दोनों गर्ल्स अजीब तरह से डांस करती है। उन दोनों का डांस बहुत देर तक चलता है और यंग गर्ल डांस करते करते थक जाती है और बैठ जाती है, लेकिन एल्डर गर्ल डांस करती रहती है और रुकती ही नहीं है। वो हॉलीवुड मूवीज़ के डांस स्टाइल को कॉपी करती है, जिससे कि उसके पेरेंट्स ये समझ जाते हैं कि वो बाहर की दुनिया से रूबरू हो चुकी है। रात के समय जब सब सो रहे होते हैं तो एल्डर गर्ल बाथरूम में जाती है और डम्बल से अपने चेहरे पे कई बार वार करती है, जिससे कि उसका DOGTOOTH टूट जाता है, जिससे वो खुश होकर घर से बाहर भाग जाती है और अपने फादर की कार की डिक्की में छुप जाती है, क्योंकि उसे कार चलाना नहीं आता था। फिर जब सभी को ये बात पता चलती है कि एल्डर गर्ल घर से भाग गई है तो सब उसे घर के बाहर ढूँढने आ जाते हैं और कोई भी उसे उसका नाम लेकर नहीं बुलाता, क्योंकि फादर ने उनका नाम कभी रखा ही नहीं। वो सभी उसे कुत्ते की तरह भौंक भौंक कर बुलाते हैं, लेकिन वो वापस नहीं आती और काफ़ी घंटे ऐसे ही भौंकने के बाद वो सभी अपने घर पर आ जाते हैं। अगले दिन फादर अपनी कार लेकर अपनी फैक्ट्री में चला जाता है, जिसकी डिक्की में एल्डर गर्ल थी, और ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो वेल, आपको ये मूवी नहीं समझ आई होगी, क्योंकि मूवी का कंसेप्ट बहुत ही ज़्यादा डीप था और इस मूवी में कई सारे डीप मैसेजेस थे जो कि मैं आपको बताता हूँ। फादर अपने बच्चों को कुत्तों की तरह रखना चाहता था और वो खुद उनका मास्टर बनना चाहता था, इसीलिए उसने अपने बच्चों को बाहर की दुनिया से दूर रखा और उन्हें सभी बातें बिल्कुल गलत बताई। वो अपने बच्चों का बचपन से माइंड वॉश करके रखता था और उन्हें छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में बिल्कुल गलत जानकारियाँ दिया करता था। फादर ने अपने बच्चों को एक ऐसी कहानी बताई जिससे कि कोई भी घर से बाहर जाने का नाम न ले। उसने अपने बच्चों से कहा था कि उनका एक और भाई था जो कि घर से बाहर चला गया और बाहर की दुनिया इतनी ख़राब थी कि वो वहीं पर फंस गया और मर गया। ये पेरेंट्स इतने घिनौने थे कि उन्होंने अपनी ही बेटी को उनके भाई से रिलेशन बनाने को कहा और उन्हें एजुकेशन के नाम पर बिल्कुल उल्टी सीधी बातें बताई गई। लेकिन आखिरकार वो तीनों बच्चे थे तो इंसान ही। एल्डर गर्ल जब धीरे-धीरे बड़ी होती जा रही थी तो उसके मन में बाहर की दुनिया को देखने के लिए जिज्ञासा भी बढ़ रही थी और वो फाइनली घर से भाग जाती है। एल्डर गर्ल अपने फादर की कार की डिक्की में छुपी होती है, जो कि मूवी के एंड में उसकी फैक्ट्री के बाहर खड़ी होती है, जिससे कि दो कंक्लूजन निकलते हैं कि एल्डर गर्ल उस कार से निकलकर भाग गई और दूसरा ये कि उसके फादर ने उसे फिर से पकड़ लिया और अपने घर की कैद में डाल दिया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर वो लड़की कार से बाहर भाग भी गई होगी तो वो बाहर की दुनिया में बिल्कुल भी सरवाइव नहीं कर पाई होगी, क्योंकि उसे बाहर की दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता था और उसे अपने घर में कैद रहने की आदत थी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा, क्योंकि और भी कई सारे वीडियोस जल्दी आने वाले हैं।